हेलो दोस्तों नमस्कार सबको और हैपी महाशिवरात्री तो दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी रेसिपी बताऊंगा जो चिकन मटन नॉन बेस खाने वाले नॉन बेस ही भूल लाएंगे ऐसा टेस्ट इसका आता है और इसका नाम है सोया चाप जो की पूरी वेजिटेजिन र आता है और यह बहुत बढ़ी तरीके से इसको बनाया जाता है और यह नॉन बेस को पूरा फेल कर देती है प्रस्तों काटने का तरीका आपको रिखा देता हूं इस तरह काटके इसके बीच में रहती है अपनी आइसक्रीम जैसी डंडी इसको अब निकार लेंगे बाहार औ तो आम मीडियम साइज में इसे काट लेते हैं इस तरीए से काट लेना है चालिए सब काट ले रहे हैं फटावर्श से इसमें कोई भी वह नहीं है अब यहां पर हम डालने सर्सो का तेल जिसमें हमें इसे फ्राई करना है कर लेते हैं और यहां आपको दिखा जाता हूं मैंने एक प्याज लिया हुआ है साथ में मैंने अद्रक के टुकड़े और हरी मिर्च और लेसुन इन सब को हमें एक साथ पीसना है तो इसमें अलाग अले को पेस्ट डालने के ज़्यूबद नहीं है आप सब चीजों को एक साथ ही पीस लिजेगा तो देखिए मैंने पीस लिया है आप देखिए चाफ हमारी अब यहां पर मैं डाल लाउं भणनी है सुखा साथ में थोड़ा जीरा इसको होने देंगे फिर जी मैंने पेस्ट आपको दिखाया था वो पेस्ट समेर्ट कर देना है और इससे अस्टेवर भूनना है अताकि कच्छा पन ना मारे और पूरी अस्टेवर के तो पूरी अस् इसमें हम टमाटा करेंगे करेंगे तो तो यह दिन चाप खती रहती है तो मसाला हमारा बहुत अच्छी दरी किसे देखिए हमने बून लिया है इसे अब इसमें हम ज़े मिस्कर का जार था इसमें मसाला पीछा था तो एक पड़ी प्रशा पाइन डाल तक हमने मसाला इसमें अच एक्टर लिया कि अच्छी पीदेगे और यह दिचे मिस्के से लगे नहीं इसलिए हो है है तो चलिए समय दाल देते हैं ता कि मसाले इसके अंदर भी भुच जाएं अब आप हम इसमें एड़ करेंगे सुकह मासाले सब्से पहले हम देते हैं हल दिदी पाउडर में डाल देगा है और मिर्स पाउडर धनिया पाउडर। और यहां पे नमक साथ किरने दूर थी पखेंचे कर लेते हैं। मशक्राइबर हमारे लगने करने दूर पाने के पड़ेगे। मेडियम आट पानी करने सारा हमें पानी रखना है तो पानी आट करने के बाद हम इसे पत्म रेंगे करी बाल आ या तक पिर इसमें वर मसाले आट करेंगे तो तो इसको इज़ें वह बाल आ चुका आट यहां पर मैं डाल रहा हूं घर का पिसा हुआ ख़ड़ा मसाला जो की लॉंग और छोटी लैची बड़ी लैची दाल चीली सब उसके अंदर आता है पैखिट मिलता है उसको आप घर पर ही पीछ लीजे और यहां मैं यूज कर रहा हूं गरम मसाला जो की डेडिमेंट है अब डाल रिकने धनिया और इसे करीब 2-3 मिट पकने देंगे तो बैस को स्लो कर लिजेगा और इसको ड़क के 2-3 मिट पकाईए आपके सारे नॉन बेस ठेल हो जाएंगे यह रिसीपी आप कभी भी खाके देखिएगा पता ही नहीं लगा सकते कि आप नॉन बेस खा रहे हैं तो इसे डख के करीब 2-3 मिट पका दीजिए तो यहां देखिए सब्जी हमारी बन के तैयार है बहुत ही बढ़िया गलर आया है बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है और बहुत ही अच्छा बन के तैयार हुआ है तो दोस्तों सपोर्ट कीजिए आप लोग कमेंट कीजि ताकि हम और अच्छी वीडियो आपके लिला सकें और धन्यवात आप लोगों का यह वीडियो दिखने के लिए जो मिलते हैं अगली वीडियो में तो तक के लिए अपने ख्याद रखिए